Hello and good morning everybody, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। study tips यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है, जहां पे हम लोग 100 डेज टारगेट बैच के अकॉर्डिंग आपके लिए mathematics में या एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए number system हम लोग यहाँ पे देख रहे थे। और आज हम लोग एक पार्ट टू का कुछ बेहतरीन तरीके और बेहतरीन ट्रिक्स लेकर आए हैं आप सभी के सामने, जो कि चंद सेकंड में आप कैसे कोई भी सवाल को हल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस बेहतरीन क्लास को, हमारे साथ बने रहिए। पहला क्वेश्चन फिर से है, यानी कि पिछले कड़ी से इस कड़ी को फिर से जोड़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Example number eight. I hope आप रिवीजन भी कर रहे होंगे, क्योंकि प्रैक्टिस आपका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से होनी चाहिए, जिससे आप कोई भी क्वेश्चन देखते ही आसानी से बना लोगे। दो अंकों से बनी, देखते हैं क्वेश्चन पढ़ते हैं। दो अंकों से बनी एक संख्या के अंकों का योग बारह है। यदि उस संख्या के अंकों को बदल दिया जाए तो नई संख्या मूल संख्या से 18 अधिक हो जाती है, तो मूल संख्या बताएं। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से इस तरह से क्वेश्चंस number system में हमेशा आते हैं, चाहे आप आरआरबी की तैयारी कर रहे हो या एसएससी की तैयारी कर रहे हो या आप स्टेट बोर्ड या किसी भी तरह के गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हो, इस तरह के सवाल हमेशा आपसे पूछे जाते हैं। तो इसमें कैसे सॉल्व किया जाएगा, तो मूल संख्या आपको निकालने बोला जा रहा है, तो 11 into twelve minus eighteen by two, यानी कि कुछ इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, डिवाइडेड बाय टू, आपका जो आंसर आएगा वही आपका मूल संख्या होगा। देखिए इसका हॉट ट्रिक, यानी कि बहुत ही बेहतरीन ढंग से किस तरह से ट्रिक हम लोगों ने बनाया है। यदि किसी दो अंकों से बनी संख्या का योग ए है, मान लीजिए ए है कोई भी संख्या, दो अंकों की संख्या का, उस संख्याओं के अंकों को आपस में बदल कर नई संख्या बनाने पर मूल संख्या से बी अधिक हो जाती है या फिर कम हो जाती है, दोनों के लिए हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मूल संख्या क्या होगा, तो 11a plus minus b divided by two, यानी कि 11a plus minus b divided by two आपको करना है, आपके आंसर आपके हाथ में आ जाएंगे तुरंत से तुरंत, है ना। तो जल्दी से देखिए यहाँ पे आपका अधिक वाला यहाँ पे सवाल दिया गया था, आपसे अगर कम वाला सवाल भी दिया जाए तो आप इजीली वहाँ पे सिर्फ ट्रिक चेंज करके आप इजीली यहाँ पे बना सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक की ओर चलते हैं, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान है और आपको और भी आसान अब लगने लगा होगा, ठीक है। आप डेटा चेंज करके बार-बार इस सवाल को रिवीजन कर सकते हैं और आप कैलकुलेटर अपने लॉन्ग मेथड से अगर आप इसको बनाना जानते हैं तो लॉन्ग मेथड से भी बना के देख सकते हैं कि कितना टाइम आपको लग रहा है। और इसके बाद शॉर्ट मेथड से आप जो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं आपके सामने, उस शॉर्ट मेथड से भी आप बना के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी टाइम, कितना समय का बचत हो रहा है आपके पास, है ना। तो एग्जाम में कितना काम आने वाला है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, यानी कि किस तरह के क्वेश्चंस है। यदि दो संख्याओं का अंतर तीन है तथा उसके गुणनफल, उनका गुणनफल 270 यानी कि 270 है, उन संख्याओं के योग कितना होंगे, यानी कि उन संख्याओं का कितना योग होगा, टोटल एडिशन करना। देखिए इस तरह के दो तीन तरफ, इस मतलब इस तरफ के क्वेश्चंस के आपको दो तीन टाइप के पूछे जाते हैं, वो तीनों टाइप का हम लोग यहाँ पे अभी डिस्कस करेंगे। तो इसे कैसे निकालना है, तो संख्याओं का योग रूट अंडर, ये रूट अंडर थ्री का square plus four into two seventy equal to जितना आएगा थर्टी थ्री इसके आंसर आएंगे। कैसे इसका रूट अंडर थ्री का स्क्वायर करना है प्लस करके फोर इंटू टू सेवेंटी जो आपका उसका गुणनफल दिया होगा वो करना है। तो इसके जितने भी आंसर आएंगे थर्टी थ्री आएंगे। चंद सेकंड में बनने वाले ये सब क्वेश्चन है। आप सोच रहे होंगे कि ये तो जो सर यहाँ पे सामने जो क्वेश्चन ले रहे हैं उसी का हल है, ऐसा नहीं है। आप यकीन मानिए इसको तीन चार बार आप रिवीजन कीजिए, आपको तुरंत समझ में आएगा। इस तरह के क्वेश्चन जब भी आएंगे आपके दिमाग में यही वाला ट्रिक आएगा। चलिए इसका ट्रिक जानते हैं कि कैसे होता है। यदि दो संख्याओं का अंतर मान लीजिए डी है और उनका गुणनफल पी है, तो उन दोनों संख्याओं का योग कितना होगा, तो root under D square plus four P. देखिए आसान सा ट्रिक है, आप दो तीन बार बनाएंगे तो आपको इसमें रट्टा मारने की ज़रूरत तो बिल्कुल नहीं पड़ेगी। आप दो से तीन बार इसको सॉल्व कीजिए, आप वीडियो को पॉज करके दो चार एग्जाम्पल और सॉल्व कीजिए, है ना। इसके बाद एक दो दिन के अंतराल में एक बार और प्रैक्टिस कर लीजिए, आपको हमेशा के लिए ये याद रहेगा और आसान लगने लगेगा। जब हम लोग भी ऐसे करके सॉल्व करते थे पहले, तो हम लोगों को लगता था यार ऐसे थोड़ी ना होता है, हर क्वेश्चन के लिए अलग-अलग ट्रिक हो जाता है, पॉसिबल नहीं है याद रखना, एग्जाम में कंफ्यूजन होगा, ऐसा नहीं है। जब हम लोग उसके पीछे हम लोग जैसे उसका ट्रिक्स पे काम करने लगे, हम लोग उसका रिवीजन करने लगे, तो हम लोगों को पता चलने लगा कि किस तरह से ये बहुत ही आसान है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। यदि दो संख्याओं का अंतर आठ है, देखिए उसी क्वेश्चन को अगर इस तरह से पूछा जाए तो आप कैसे निकालेंगे। थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्वेश्चंस में, थोड़ा सा घुमा दिया जाता है क्वेश्चन, क्वेश्चन लगभग उसी टाइप का होता है, लेकिन थोड़ा सा घुमाने पे क्या होता है कि आपके जो ट्रिक्स है, टिप्स है और जो मेथड है वो चेंज हो जाता है, क्योंकि पूछ रहा होता है कुछ और। तो देखते हैं कैसे इसका क्वेश्चन बनेगा। दो संख्याओं का अंतर आठ है तथा उनका योग अड़तालीस यानी कि अड़तालीस है, उन दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना होगा। यहाँ पे गुणनफल पूछ दिया गया है, तो संख्याओं का गुणनफल कितना होगा, तो 48 plus eight into forty eight minus eight divided by four कर देंगे तो जितना आंसर आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इसका कैसे निकाला गया, 48 plus eight divided by 48 माइनस एट ये पूरा को यहाँ पे लिखते हैं, इसके बाद डिवाइडेड बाय फोर। तो इसमें जितना इसको सॉल्व किया जाए तो ये 560 आएगा। सॉल्व करने का भी बहुत ही इजी इजी ट्रिक्स है, आप लोग बहुत जल्द हम उसके लिए भी लाएंगे कि छोटी सी छोटी और बड़ी से बड़ी संख्याओं का गुना भाग प्लस माइनस इजीली कैसे कर सकते हैं, उसका बहुत ही बेहतरीन से ट्रिक्स हैं। तो हम लोग एक दिन उसका भी सेशन ले लेंगे कि कैसे आसानी से हम लोग किसी भी बड़े से बड़े संख्याओं का चुटकियों में ऐसे गुना कर सकते हैं और उसको भाग दे सकते हैं, भागफल निकाल सकते हैं, है ना। तो ये सब मेथड होता है, ट्रिक्स होता है, जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। खास करके आप बैंकिंग का EXAM दे रहे हो तो बैंक के EXAM के लिए तो आपको स्पीड और भी ज़्यादा तेज़ करना पड़ेगा, है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका ट्रिक्स पे पहले चलते हैं, इसके बाद फिर नेक्स्ट पे चलेंगे, इसके ट्रिक्स के बारे में देखते हैं। एक्चुअल में ये क्या कह रहा है कि यदि दो संख्याओं का अंतर d है और उनका योग यानी कि उनका जो एडिशन होता है वो s है मान लिया, तो उन दोनों संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। तो इसमें ट्रिक्स आपका कुछ इस तरह से काम करेगा, s plus d into s minus d divided by four कर देंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा। इसको दो से तीन बार आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। यकीन मानिए आपके सामने आपका इजी सा सॉल्यूशन एंड इजी सा टिप्स एंड ट्रिक्स आपके दिमाग में हमेशा बना रहेगा। एक बार इस पर मेहनत करने की आपको बहुत ही ज़रूरी है, आसान सी ट्रिक्स है, है ना। और अगर इससे पहले वाला सेशन आपने नहीं देखा हो, इससे पहले वाला सेशन आपने आ, किसी तरह से या आप नए हो चैनल पे, तो जल्दी से पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह से टिप्स एंड ट्रिक्स डेली आते रहेंगे। और 100 डेज़ का जो टारगेट बैच है उसमें आपको निश्चित से रूप से निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। तो चलिए आप आई बटन से ऊपर से जाके आप लिंक पे जाके देख सकते हैं पिछला हमारा जो भी वीडियो था उस पर, क्योंकि उसमें भी हम लोग ने बहुत ही अच्छे अच्छे शानदार तरीके से ट्रिक्स का अप्लाई किया हुआ है और ट्रिक्स को बताया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि दो संख्याओं का योग 36 एंड अंतर 24 है, यानी कि इसका एडिशन 36 है एंड जो डिफरेंस है वो है आपका 24, उसमें से बड़ी संख्या का मान क्या होगा। देखिए दो संख्या है, मान लीजिए x एंड y दो संख्या है, तो इन दोनों संख्या का योग हो गया है 36 एंड बोल रहा है कि इन दोनों का अंतर जो है 24 है। आप इस इक्वेशन को भी सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ सकता है, ठीक है। लेकिन देखिए कितना आसान है इसका आंसर निकालना है, तो इसको क्या करेंगे, 36 plus twenty four divided by two कर देंगे, हमेशा आपका आंसर यही आएगा, याद रखना है। ओके, तो देखिए इसमें क्या है, यदि दो संख्याओं का योग s है, देखिए बहुत ही अच्छा ट्रिप टिक्स और trips trips tricks trips ticks ये तो ये हो गया, क्या कहते हैं, टंग टेस्टर, टंग ट्विस्टर, है ना। तो बहुत ही शानदार टिप्स है यहाँ पे और ट्रिक्स भी है कि यदि दो संख्याओं का योग एस है और उसका अंतर है डी, तो देखिए छोटी संख्या या बड़ी संख्या दोनों आपको बोला जा सकता है यहाँ पे निकालने को। तो आप कैसे निकालेंगे, अगर बड़ी संख्या निकालनी पड़े या बोला जाए तो एस प्लस डी दोनों का योग करके दो से भाग दे देना है या डिवाइड कर देना है। और अगर छोटी संख्या बोला जाए तो S minus D divided by two कर देंगे तो आपका आ जाएगा। देखिए अगर मान लीजिए यहीं पे छोटी संख्या को आपको निकालना पड़ता, यहाँ तो बड़ी संख्या बोली गई थी, तो यहाँ पे क्या है thirty six minus twenty four करेंगे डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये जो भी आंसर आएगा वो आपकी छोटी संख्या आएगी, छोटी संख्या। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जल्दी से, बहुत ही आसान क्वेश्चन। यदि किसी संख्या के दो तीन बटे चार, यदि किसी संख्या के तीन बटे चार का एक बटे तीन का चार बटे पाँच का मान थर्टी फाइव हो, देखिए इसको अगर लॉन्ग में सॉल्व किया जाए तो कैसे होगा। अगर किसी संख्या को मान लिया कि वो x है, ठीक है, वो संख्या का यानी कि x का तीन बटे चार का एक बटे तीन का चार बटे पाँच का मान पैंतीस है, तो इसी को हम लोग डायरेक्ट क्या करते हैं, सॉल्व कर लेते हैं डायरेक्ट। कैसे, इसी को ट्रिप्स, कैसे ट्रिप्स लगाते हैं इसमें, तो इसको क्या कर सकते हैं हम लोग, x को इधर रहने दे सकते हैं और जो नीचे वाले इंटू है उसको 35 से हम लोग गुना कर सकते हैं। देखिए चार गुने तीन गुने पाँच डिवाइडेड बाय क्या कर सकते हैं, तीन गुने एक गुने चार। देखिए आपका इसी टाइप से डायरेक्ट टिप्स हम लोग इस तरह से इसका बनाते हैं ट्रिक्स में। 35 फाइव इंटू फोर, देखिए नीचे का जितना संख्या नीचे का four into three into five सब इसके साथ गुना हो गया, और डिवाइडेड बाय ऊपर का जितना अंश वाला जितना भी संख्या हो गया वो आपका डिवीज़न में चला गया। आप इसको सॉल्व करेंगे आपका इजीली आंसर आ जाएगा आपके सामने, है ना। तो चलिए इसका टिप्स और ट्रिक्स कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पे यदि किसी संख्या का ए बटे सी, ए बटे सी या ए बटे बी ले लेते हैं, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, तो का बी सी बटे डी का ई बटे एफ का मान एम है, तो इसका निकालना है कि कितना होगा, है ना। तो एम इंटू समथिंग कर देंगे तो उसका आंसर निकल जाएगा। ये वाला टिप्स आपका काम आ जाएगा, है ना। तो अगर आपको अच्छा लग रहा होगा इस सेशन को तो इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के बीच, अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, फैमिली फ्रेंड्स हैं, जो भी अच्छे से पढ़ाई करना चाह रहे हैं और अच्छे से जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम क्रैक करना चाह रहे हैं उनके लिए।
और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस तरह के और भी बहुत सारे हमारे कोर्सेस यहाँ पे चल रहे होते हैं, वो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। तो चलिए और एक और क्वेश्चन है इसके बाद इसके बाद हम लोग एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में क्या पूछा जा रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हमेशा आपसे पूछा जा रहा है, चाहे कि आप बैंकिंग का भी तैयारी कर रहे हो तो वो उसमें भी number system में ये सब क्वेश्चन आपके आते हैं। यदि किसी संख्या का पैंतीस प्रतिशत दूसरी संख्या में जोड़ दिया जाए, क्या बात है, तो संख्या का मान 20 प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। मतलब संख्या का जो वैल्यू है उसमें 20 परसेंट का और भी इंक्रीमेंट हो जाता है, वृद्धि हो जाता है। पहली और दूसरी संख्या का अनुपात क्या होगा? कुछ इसमें करना ही नहीं है। जो आपने पहले जो अनुपात था, मान लीजिए x बटे वाई में जितना भी इंक्रीमेंट हो गया उतना का ही आपका आपका उतना का ही अनुपात हो जाएगा। तो देखिए इसमें हम लोगों ने क्या किया, पहली संख्या और दूसरी संख्या का जो अनुपात है वो बीस अनुपात पैंतीस ही होगा हमेशा। आप इसको लॉन्ग टर्म में भी कैलकुलेट करके देख सकते हैं, क्योंकि हम लोग शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं तो आप इसको लॉन्ग में भी मिला के आप बना सकते हैं कि किसी संख्या का पैंतीस प्रतिशत दूसरी संख्या में जोड़ दिया जाए, यानी कि इसका पैंतीस प्रतिशत, इसका पैंतीस प्रतिशत इसमें जोड़ दिया जाए और इसका बीस प्रतिशत इसमें जोड़ दिया जाए, तो क्या होगा, इसमें बीस प्रतिशत की इजाफा हो जाएगी इसका y से, और इसमें x का तो पैंतीस प्रतिशत की इजाफा हो जाएगा, तो रेशियो आपका कुछ इस तरह आएगा। आप रेशियो को सॉल्व करेंगे तो फोर इस टू सेवन आएगा। देखिए इसको कैसे हम लोग HOT trick से या सिंपल ट्रिक से कैसे हम लोग इसको बनाते हैं वो चीज़ आपको मैं बता देता हूँ। यदि किसी संख्या का x प्रतिशत दूसरी संख्या में जोड़ा जाए तो संख्या के मान में y प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, है ना। आप x y z A B C D कुछ भी ले सकते हैं, ये तो मैं एग्जाम्पल देने के लिए बताया हूँ। पहली और दूसरी संख्या का अनुपात कितना होगा, तो x अनुपात y होगा, ठीक है। तो ये थी आसान से। यहाँ पे एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग। इसमें क्या है, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पाँच है, सिर्फ उसी को घुमा दिया गया गया है क्वेश्चन को, उसी क्वेश्चन को घुमा के पूछा गया है। कैसे, यदि पहली संख्या में दस प्रतिशत तथा दूसरी संख्या में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए। देखिए उसमें क्या था कि x का y का x का प्रतिशत को y में जोड़ा जा रहा था, x y का कुछ प्रतिशत को x में जोड़ा जा रहा था, इस तरह से कुछ चल रहा था। लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं है, x का ही दस प्रतिशत इसमें जोड़ा गया है और y का ही उसका बीस प्रतिशत यहाँ पे जोड़ा गया है। तो बोलता है दोनों संख्या का अनुपात क्या होगा, तो दोनों संख्या का अनुपात क्या होगा, जो आपका परसेंटेज जो बढ़ा है उसके अनुसार होगा। तो इसका ट्रिक्स कैसे हम लोग इसको पहले कैसे सॉल्व करेंगे, three into hundred plus ten divided by five plus hundred plus twenty divided by, मतलब इसको सॉल्व करके हम लोग इलेवन बाई ट्वेंटी निकाल सकते हैं, यानी कि रेशियो इसका ऐसे हो गया। इसमें कहा क्या जा रहा है, इसको ट्रिक्स के अनुसार समझते हैं।
यदि दो अनुपात, दो संख्याओं का अनुपात एक्स बटे वाई है, यानी कि एक्स बटे वाई है, अगर पहले संख्या में ए प्रतिशत तो ए प्रतिशत कितना है, इसका सौ का इतना जोड़ दिया जाएगा, तो इंटू हंड्रेड प्लस ए कर देते हैं। और क्या होगा, दूसरी संख्या में बी प्रतिशत, तो यानी कि इंटू हंड्रेड प्लस माइनस कर देते हैं, ताकि आपको घटाना भी अगर पड़े तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। अगर घटाने वाला टर्म आ गया कि घटाया जाता है तो आप इजीली उसको भी बना सकते हो। तो इसको सॉल्व करेंगे तो जितना आंसर आएगा वो आपका आ जाएगा, ठीक है। इसको अगर आपसे पूछ दिया जाए कि अनुपात में तो जोड़ा जा रहा है, वृद्धि हो जा रहा है, अगर उसमें कम हो जाए, कमी हो जाए, है ना, किसी भी तरह से वहाँ डिक्रीमेंट हो जाए, तो उसमें कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, तो वहाँ पे माइनस टर्म का यूज़ करेंगे, या इसलिए हम लोग प्लस माइनस का यूज़ करते हैं, यानी कि उस दोनों टर्म के लिए, यानी कि दोनों तरह के क्वेश्चंस के लिए आपका यहाँ पे टिप्स और ट्रिक्स दोनों सेट हो जाएगा। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे नीचे टेलीग्राम लिंक दिया हुआ, आप उसमें जाके इजीली फ्री ऑफ कॉस्ट आप फुल कोर्स का पीडीएफ वहाँ पे ले सकते हैं। हमारे और भी कोर्सेज जैसे जीके, जीएस और करंट अफेयर्स डेली आपके आते हैं। आप जब भी आएंगे साहब, सुबह सात बजे से करंट अफेयर्स आते हैं, फिर दस बजे आपका ये न्यूमेरिकल्स सिस्टम या mathematics ये सब आता है, है ना। इसके बाद फिर एक बजे जीएस आता है, जनरल साइंस, और उसमें जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है उसको डील किया जाता है। फिर रीजनिंग का भी पार्ट आपका आपका आता है शाम को छः से सात बजे से आपका वो भी पार्ट्स आपका यहाँ पे अपलोड हो जाता है। यहाँ तक कि हम लोग बहुत ही ज़्यादा लाइव सेशंस भी लेते हैं, जिससे आपके जो भी डाउट्स हो वो हम लोग क्लियर कर सके। इसलिए आप लोग लाइव सेशंस का भी इंतज़ार कीजिए और उसका भी, उस पर भी आप लोग जोड़ने की बहुत कोशिश कीजिए, है ना। हम लोग यहाँ पे एसएससी से रिलेटेड हर एक एग्ज़ाम का RRB NTPC जो कि अभी CBT-2 के लिए, CBT-2 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा उसमें लेवल आपका हाई किया जाता है, लेकिन आप पहले बेसिक बना लो, आपका इजीली वो भी चीज़ होगा। हम लोग यहाँ पे कुछ कुछ प्रीवियस ईयर के जो जैसे प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म का जो भी बुक आता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बैंक आते हैं, क्वेश्चन बैंक्स आते हैं, वो सब सभी हम लोग वहाँ पे सॉल्व करके आप सभी के साथ यहाँ पे सॉल्व करेंगे, है ना। GROUP D के एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही बेहतरीन ढंग से यहाँ पे पढ़ाया जाएगा आपको, जिसमें निश्चित आपको गारंटी मिलेंगी कि आपको जल्दी से जल्दी सफलता मिल जाए इसमें। और भी जितने भी एग्ज़ाम हैं स्टेट लेवल का, वो सब भी हम लोग यहाँ पे कराएंगे आप सभी के लिए। और इस 100 डेज टारगेट बैच में जुड़ने के लिए आपको कोई भी फ़ी नहीं देनी पड़ेगी, यानी कि ये फुल कोर्स यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जल्दी से जल्दी Subscribe कीजिए, इसको शेयर कीजिए जितने भी दोस्त हैं उन सब में, क्योंकि यार और आपको किसी भी तरह का कोर्सेज चाहिए, किसी भी तरह का मटेरियल चाहिए, किसी भी तरह का टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियोस चाहिए, तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करेंगे, क्योंकि आपके कमेंट्स हमारे लिए मोटिवेशन, आपके लाइक्स हमारे लिए मोटिवेशन बनेगा। ठीक है, थैंक यू सो मच। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में कुछ इसी तरह से बेहतरीन ट्रिकी मैथ के साथ। तो number system का अभी जारी है हमारा, और भी क्लासेस अभी इसमें आएंगे, तो थर्ड पार्ट के लिए आप लोग रेडी रहिए और जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस, प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए take care and study hard and smart work. Thank you so much.